नमस्ते दोस्तों, आज हम परतों वाली बहुत ही क्रिस्पी नमक पारे की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो आप ये चाय कॉफ़ी के साथ भी ले सकते हो, शाम को बहुत अच्छा लगता है, या छोटे मोटे भूख में भी खा सकते हो। तो आइए देख लेते हैं कैसे बनाते हैं। तो मैं यहाँ 2 कप मैदा ले लूँगी। आप 2 कप मैदे में थोड़ा सा नमक मिलाऊंगी स्वाद अनुसार, थोड़ा सा चीनी दूंगी और 1/4 टीस्पून कलौंजी दूंगी और 1 टीस्पून अजवाइन को हाथ में अच्छे से मसल के डाल दूंगी, उससे खुशबू बहुत अच्छा आता है। और 2 कप मैदे में 3 टेबलस्पून वाइट ऑयल मिलाऊंगी। अब अच्छे से सब चीज़ को मैदे के साथ मिक्स करना है। मिक्स जितना अच्छा होगा खाने में उतना ही अच्छा लगेगा, इसलिए सब चीज़ों को मैदे के साथ अच्छे से हाथों से स्मैश कर लेंगे। और ये मैदा का जो मोयन है वो बहुत अच्छा हुआ है, हाथ में मुट्ठी लगाने से आ रहा है, तो समझ में आया जो मोयन बहुत अच्छा हुआ है। अब धीरे धीरे पानी दे के इसका एक डो लगा लेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके पानी दे के डो लगाना है। डो ज़्यादा नरम नहीं होगा, थोड़ा सा सख्त होगा, उससे क्रिस्पी बनता है नमक पारे। तो मेरा डो लगाना हो गया है। अब इसको आधा घंटे के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। आप आधा घंटा बाद मैदा अच्छे से सेट हो गया है, उसको और एक बार स्मैश करके उससे छोटा छोटा आप लोइया काट लेंगे। पूरी में जैसे हम छोटा छोटा लोइया काटते हैं वैसे ही छोटा छोटा लोइया काट लेंगे। तो मेरा लोइया काटना हो गया है। अब एक एक करके लोई को बॉल जैसा शेप दूंगी, उससे बेलने में सुविधा होगा। तो अब मैं यहाँ मैदा छिड़क के बेलूँगी। तो आप चाहो तो घी या तेल में भी बेल सकते हो। तो मैं मैदा का यूज़ कर रही हूँ यहाँ, और पूरी जैसे बेलते हैं वैसे ही बेल लेंगे। जैसे ही पूरी जैसा बेलना हो जाए तब एक फोल्ड करेंगे और दोबारा दूसरी फोल्ड करके हाथ से थोड़ा सा हल्का हाथों से प्रेस कर लेंगे। बस नमकीन बनाना हो गया है। अब इसको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैं यहाँ वाइट ऑयल दिया और गैस का फ्लेम मीडियम में रखे। जैसे ही तेल थोड़ा सा गर्म हो जाए, तो गर्म हो गया कि नहीं थोड़ा सा मैदा देख के मैंने डाल के देख लिया, तेल गर्म हो गया है। और गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम धीमा कर देंगे और धीरे धीरे एक एक करके नमकीन को फ्राई कर लेंगे। इस टाइम ध्यान रखना है, आंच एकदम धीमा रखना है, धीमी आंच में ही नमकीन को फ्राई करना है, नहीं तो नमकीन ऊपर से लाल हो जाएगा मगर अंदर से कच्चा रहेगा। इसलिए धीमी आंच में ही नमकीन को फ्राई करना है। इसलिए क्या होता है, नमकीन बहुत ही क्रिस्पी बनता है और खाने में बहुत अच्छा लगता है। आप ये 1 महीने तक कांच का बॉटल में स्टोर करके रख सकते हो।
तो नमकीन फ्राई हो गया है। अब उसको एक एक करके उठा के रख दिया। एक ही प्रोसेस से दूसरा बार भी नमकीन को फ्राई कर लिया। तो मेरा नमकीन फ्राई हो गया है और ये बहुत ही क्रिस्पी होता है और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है और चाय कॉफ़ी के साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। आप भी इसी तरीके से ट्राई कीजिएगा, बहुत अच्छा लगेगा। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। बाय।